अपने सेक्युलर क्रेडेंशियल को लेकर हमेशा सचेत रहने वाले बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की चिंता उनके मंत्रियों ने ही बढ़ा दी है। उनके दो मंत्रियों जीवेश मिश्रा और नीरज बबलू ने मदरसा शिक्षा प्रणाली पर सवाल खड़े किए हैं। मंत्रियों ने बिहार के मदरसों में पढ़ाए जाने वाले पाठ पर सवाल खड़े करते हुए कहा है कि मदरसों में देश विरोधी बातें पढ़ाई जाती हैं। अगर मदरसों की इस कार्यशैली को नहीं रोका गया तो मामला और गंभीर हो सकता है। वहीं इस बयान के बाद बिहार की सियासत गर्मा गई है। एनडीए के घटक दल हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा ने इस बयान पर अपना विरोध जताया है। हम प्रवक्ता दानिश रिजवान ने मदरसों पर टिप्पणी करने वालों पर मुख्यमंत्री से कार्रवाई की मांग की है। उन्होंने कहा है कि सरकार में कुछ जाहिल मंत्री बन गए हैं, जिन्हें अब बर्खास्त कर देना चाहिए। कुछ जाहिल मंत्रियों के कारण सरकार की भद्द पिट रही है।
देखिए, बिहार के कुछ चवन्नी छाप नेता मदरसों पर टिप्पणी करके अपनी राजनीति चमका रहे हैं। वैसे चवन्नी छाप नेताओं से हमारा आग्रह है कि कम से कम देश का इतिहास पढ़ लें। जिस बिहार में वो मंत्री बन के बैठे हैं, उस बिहार के मुख्य सचिव भी मदरसा के प्रोडक्ट हैं। पंजाब के डीजीपी रहे इजहार साहब भी मदरसे के प्रोडक्ट रहे हैं। रामधारी सिंह दिनकर ने भी मदरसे में पढ़ाई करी है। और बिहार में जो मदरसे चल रहे हैं वो सरकारी फंड से ही चल रहे हैं। तो आप मंत्री हैं और मदरसों पर ही टिप्पणी कर रहे हैं जिसको आप खुद चला रहे हैं, और ये कह रहे हैं कि मदरसों में आतंकवाद की पढ़ाई होती है, तो लानत है आप पर कि आप अपने सरकारी फंड से ही आतंकवाद की पढ़ाई कर रहे हैं। कम से कम टिप्पणी करने से पहले मदरसों का इतिहास पढ़ लीजिए। अनर्गल बयानबाजी करिएगा तो मदरसा वो आसमान है जिस पर अगर आप थूकिएगा तो वो थूक आपके मुंह पर पड़ेगी। इसलिए मैं माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी से अनुरोध करूंगा कि ऐसे जाहिल गवार मंत्री जो सरकारी योजना और सरकारी मद से चलने वाले मदरसों पर टिप्पणी कर रहे हैं, उनको अविलंब मंत्रिमंडल से बाहर का रास्ता दिखाइए। ये लोग सांप्रदायिकता की राजनीति करने वाले लोग हैं। इनको बिहार से और मदरसों से, बिहार की शिक्षा से कोई लेना देना नहीं है। इन्हें अविलंब बर्खास्त कर देना चाहिए।
बता दें, नीरज कुमार ने मदरसों की निगरानी की मांग करते हुए कहा कि वहां वही पढ़ाया जाना चाहिए जो बिहार के स्कूलों में पढ़ाया जाता है। बच्चों को अच्छी शिक्षा मिले और देश के खिलाफ मन में नफरत ना फैले, इसके लिए सरकार द्वारा तय पाठ्यक्रम का लागू किया जाना जरूरी है। बिहार सरकार के एक और मंत्री जीवेश मिश्रा ने भी बिहार की मदरसा पर बड़े सवाल खड़े करते हुए कहा कि हम मदरसा के खिलाफ नहीं हैं, लेकिन ये देखना भी दिलचस्प है कि अधिकांश मदरसों में कैसी बातें पढ़ाई जाती है। आखिर क्या वजह है कि जब भी कोई घटना घटती है तो उसमें मदरसा का कोई ना कोई कनेक्शन जरूर निकल आता है। Bureau report, city post live.
आप सभी देशवासियों को, राष्ट्रवासियों को पैनोरमा ग्रुप पूर्णिया की ओर से इस गणतंत्र दिवस की अवसर पर आप सभी को मैं बधाई देता हूं, धन्यवाद देता हूं।